भूमिका नहीं बनाऊंगी, सीधे पॉइंट पर बात करूंगी। America के अंदर आज भारत की वजह से झगड़ा हो रहा है। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना है। America के विदेश मंत्रालय ने उन देशों को ब्लैकलिस्ट में शामिल किया है जिन देशों में धार्मिक स्वतंत्रता खतरे में है। संयोग की बात तो ये है कि इस सूची में भारत को शामिल नहीं किया गया है। इसके बाद America के धार्मिक स्वतंत्रता आयोग ने अमेरिकी विदेश मंत्री के विरुद्ध मोर्चा खोल दिया है। अब विदेश मंत्रालय और धार्मिक स्वतंत्रता आयोग के बीच ठन गई है, जबकि नई दिल्ली में बैठकर Jaishankar मंद मंद मुस्कुरा रहे हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं TFI, जो है देश का सबसे विश्वसनीय ऑल्टरनेट न्यूज मीडिया पोर्टल। मैं पद्माश्री शुभम आपको बताने जा रही हूं कि कैसे भारत की कूटनीति ने अमेरिकी सरकार के अंदर झगड़ा करवा दिया है। आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपको हमारा काम और हमारे विचार पसंद आ रहे हैं तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को Subscribe कर लें। Facebook पेज पर हमें अवश्य फॉलो करें। 2014 से पहले के भारत को याद कीजिए। तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह अमेरिकी सरकार के आगे नतमस्तक रहते थे। सरकार बदली, स्थितियां बदली, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत की छवि भी बदल गई। प्रत्येक वर्ष America का United States Commission on International Religious Freedom उन देशों का नाम अमेरिकी सरकार को सौंपता है जिन देशों में धार्मिक स्वतंत्रता का उल्लंघन होता है या फिर धार्मिक स्वतंत्रता पर खतरा होता है। America के इस आयोग का भारत को लेकर पक्षपाती नजरिया किसी से छिपा नहीं है। प्रत्येक वर्ष ये आयोग भारत को लेकर बेहद ही नकारात्मक रिपोर्ट जारी करता है। वो अपनी रिपोर्ट में बताता है कि भारत में धार्मिक स्वतंत्रता खतरे में है। इस वर्ष जून में भी आयोग ने ऐसी ही एक रिपोर्ट जारी की थी। यह रिपोर्ट America के विदेश मंत्रालय को सौंपी जाती है। इसी आधार पर America का विदेश मंत्रालय उन देशों को ब्लैकलिस्ट में शामिल करता है जहां धार्मिक स्वतंत्रता पर खतरा है। पिछले तीन वर्षों की भांति इस बार भी इस आयोग ने अमेरिकी विदेश मंत्रालय को जो सूची सौंपी उसमें भारत का नाम शामिल था। लेकिन पिछले तीन वर्षों की भांति इस बार भी America के विदेश मंत्रालय ने अंतिम सूची जारी करते वक्त उसमें भारत का नाम शामिल नहीं किया। भारत का नाम शामिल न होने से अमेरिकी आयोग भड़क गया। अब वो अमेरिकी विदेश मंत्रालय के विरुद्ध तमाम ऊल जुलूल बयानबाजी कर रहा है, लेकिन उसकी ऐसी बयानबाजी से क्या ही होता है। आइए पहले आपको बता देते हैं कि चिंताजनक देशों की सूची में इस बार America ने किसे किसे रखा है। इसके बाद आपको बताएंगे कि भारत को इस सूची में शामिल करने की हिम्मत America क्यों नहीं कर पाया।
इस बार की सूची में जो देश शामिल हैं उनमें नाम है सऊदी अरब, क्यूबा, निकारागुआ, चीन, ईरान, उत्तर कोरिया, पाकिस्तान, रूस, ताजिकिस्तान, म्यांमार। अब आप सोच रहे होंगे कि अमेरिकी आयोग ने जब भारत का नाम दिया था तो अमेरिकी विदेश मंत्रालय ने सूची में क्यों नहीं रखा। इसके पीछे की वजह है एस Jaishankar. जी हां, जब अमेरिकी आयोग ने अपनी तरफ से सूची जारी की थी उस वक्त भारत का इसमें नाम था। उसी वक्त भारतीय विदेश मंत्रालय ने इस पर कड़ी नाराजगी जताई। भारत ने कहा था, दुख की बात है, USCIRF अपनी रिपोर्ट में बार-बार तथ्यों को गलत तरीके से पेश करना जारी रखे हुए है। हम अपील करेंगे कि पहले से बनाई गई जानकारियों और पक्षपातपूर्ण नजरिए के आधार पर किए जाने वाले मूल्यांकन से बचा जाना चाहिए। भारत ने कड़ा विरोध तो किया ही, इसके साथ ही हम पहले भी देख चुके हैं कि भारत के विदेश मंत्री एस Jaishankar ने अमेरिकी विदेश मंत्री Antony Blinken के सामने ही भारत की बात मजबूती के साथ रखी थी और कई मुद्दों पर America के दोहरेपन को उजागर किया था। इसके बाद ब्लिंकन जानते थे कि अगर भारत को ब्लैकलिस्ट की सूची में शामिल किया तो कूटनीतिक तौर पर यह सही नहीं होगा। इसके साथ ही America जानता है कि ऐसी पक्षपाती रिपोर्ट के आधार पर अगर भारत को ब्लैकलिस्ट में शामिल किया तो ये America की बड़ी कूटनीतिक हार होगी, क्योंकि भारत अब किसी भी मुद्दे को यूं ही नहीं जाने देता। जबकि America के विदेश मंत्रालय के ऊपर भारत को इसी सूची में शामिल करने के लिए तमाम दबाव डाला जा रहा था। समाचार एजेंसी पीटीआई के अनुसार भारतीय अमेरिकी मुस्लिम परिषद और अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक आजादी से जुड़े अमेरिकी आयोग की ओर से अमेरिकी विदेश मंत्रालय पर इस ऐलान से पहले इस सूची में भारत का नाम रखे जाने को लेकर भारी दबाव अभियान चलाया गया था। इसके बाद भी America ने इस सूची में भारत का नाम शामिल नहीं किया। यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उभरते भारत की ताकत को दिखाता है। साथ ही अमेरिकी आयोग की विश्वसनीयता पर भी सवाल खड़े करता है।